हेलो फ्रेंड, Dalchand टेक्निकल में आपका स्वागत है। मैं डालचंद सैनी आज आपको वीडियो में बताएँगे जो कि सी पी वी सी फिटिंग कैसे करते हैं, कैसे इसमें पाइप लगाते हैं, कैसे इसमें टूटी के लिए पॉइंट लगाते हैं, जो कि आपको सब कुछ बताएँगे, कैसे इसमें गीजर के पॉइंट बनाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। जैसे कि आप देख सकते हो ये दीवार है, कोरी दीवार। पानी की लाइन के लिए जीरी बनाएँगे, किस प्रकार बनाते हैं जो कि आपको बताएँगे। पहले तो हम इंच टेप से अपनी नाप कर लेंगे कि पॉइंट जो अपने जो नल की टूटी आती है उसकी जो हाइट कितनी होती है, कितना उसका डिफरेंस होता है, जो कि सब कुछ इसमें नाप करेंगे। नाप करने के बाद हम ग्राइंडर की मदद से पहले इसमें कट लगा लेंगे। कट लगाने के बाद छेनी हथौड़े से इसे जड़ाएंगे, जो कि आपको फ्रेंड्स बताते हैं। पहले इसमें नाप नाप करेंगे। जैसे कि आपको बता दें कि जो इसकी जो नल की टूटी की हाइट होती है वो पैंतालीस से और सैंतालीस के बीच में होती है। ये हमने जीरी की है, जो कि आपको बता देते हैं। इनकी जो डिफरेंस दूरी है सात इंची ली है, जो कि आपको हम दिखाते हैं। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो ये हमने वॉश बेसिन के लिए लाइन उतारी और ये हमने ऊपर गीजर के लिए लाइन चढ़ा दी है, जो कि आप देख सकते हो। जो गीजर के पॉइंटों की हाइट है यहाँ छः छः फुट के लिए हाइट ली है, आप देख सकते हो। ये हमने यहाँ पर आपके पैंतालीस इंची की हाइट ली हुई है, जो नल के पॉइंट आएंगे उसकी। ये हमने शावर के लिए पॉइंट बनाया है, जो कि साढ़े छः फुट की हाइट दी है, जो कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो। फ्रेंड्स, इस प्रकार जी बना लेंगे। ये हमारी लाइटिंग है, जो कि आप देख सकते हो। ये हमने सिस्टम के लिए पॉइंट दिए हुआ है, जो कि आप देख सकते हो। ये हमारा नल का पॉइंट है, जो कि आप देख सकते हो। फ्रेंड्स, आप नाप करेंगे, नाप के हिसाब से पाइप काटेंगे ताकि पाइप वेस्टेज न जाए, जो कि आप देख सकते हो। इस प्रकार इसकी जो जीरी बनाई है हमने, नाप करके पाइप काटेंगे ताकि वेस्टेज न जाए। आप देख सकते हो ये हमने पॉइंट बनाए हैं, जो कि वॉल शीट लगेगी इसमें, आप देख सकते हो फ्रेंड्स। ये हमने नल की जो टूटी बना, नल के लिए पॉइंट बनाया है।
फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना। जैसे कि आप देख सकते हो, ये हमने जो नल की फिटिंग है, ये कंप्लीट है हमारी। अब हम इसको टेस्टिंग करेंगे। टेस्टिंग इस प्रकार करेंगे, इसमें पानी डालेंगे। पानी डालने के बाद इसको चेक करेंगे कहीं से लीक लगा, लीक की शिकायत तो नहीं, जो कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो। अगर फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद। आपका दिन शुभ मंगलमय हो, ऐसी हम कामना करते हैं। थैंक यू, धन्यवाद।